दोस्तों, आज की इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि आप YouTube short पर video upload kaise kar सकते हैं। बट दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ channel को subscribe कर दीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर पूछ सकते हैं और आप मेरी Website पर भी विजिट करिएगा। मेरी Website का पता है W W W dot Tyagi news agency dot com, क्योंकि मैं Website पर भी रोजाना Youtube से रिलेटेड बहुत अच्छी अच्छी पोस्ट करता रहता हूं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और सीखते हैं YouTube short पर video upload करना।
दोस्तों मैंने अपना Youtube ओपन कर लिया है। Youtube ओपन करने के बाद आपको यहाँ से प्लस का साइन दिखेगा, प्लस के साइन को आपको क्लिक करना है और फिर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा क्रिएट ए शॉर्ट का, इसको आप क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो कैमरा है वो चल जाएगा। मैंने अभी अपना फ्रंट कैमरा चलाया हुआ है, यहाँ से आप अपना फ्रंट या बैक का कैमरा चला सकते हैं। दोस्तों उसके बाद अगर आप अपनी Video पर Music लगाना चाहते हैं तो सबसे ऊपर आपको यहाँ पर ऐड ए Music का ऑप्शन मिलेगा। ऐड ए Music को क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ Music खुल जाएंगे। किसी भी Music को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, जैसे मैं सबसे पहले वाले Music को यूज़ करना चाहता हूं तो मैं सबसे पहले वाले Music को क्लिक करूंगा। दोस्तों जैसे आप Music को क्लिक करेंगे तो ये प्ले हो जाएगा। मैंने अभी आवाज़ बंद करी हुई है इसलिए आपको आवाज़ नहीं आ रही है। अगर आप इसको यूज करना चाहते हैं तो ब्लू कलर का जो आपके सामने एरो का निशान आ रहा है उसको आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों इसको क्लिक करते ही आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर जो है Music ऐड हो चुका है। आप देख रहे हैं फीलिंग्स Music का नाम लिखा हुआ आ रहा है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ रेड कलर पे रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर दें। दोस्तों रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने से पहले अगर आप इसकी स्पीड वगैरह घटाना बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से आपको स्पीड घटाने बढ़ाने का ऑप्शन मिल जाएगा सबसे ऊपर से। तो यहाँ पर आप इसकी स्पीड वन टू थ्री या जैसे भी आपकी मर्जी हो, फास्ट लो वेरी लो कुछ भी आप इसकी जो है स्पीड रख सकते हैं। मैं अभी नॉर्मल स्पीड में रिकॉर्ड करूँगा तो मैंने नॉर्मल स्पीड पे क्लिक कर दिया। उसके बाद जो है यहाँ से आपकी Video रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। आप पंद्रह सेकंड तक की Video यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं और यहाँ से आपको स्टॉप का बटन मिलेगा, तो मैंने स्टॉप कर दिया अपनी Video को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आपके सामने नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपकी Video यहाँ पर प्ले हो जाएगी और उसका Music भी आपको सुनाई देगा। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी Video दिखेगी और यहाँ से आपको दिखेगा कि आपकी Video पब्लिक मोड पे है या अनलिस्टेड मोड पे है। उसके बाद यहाँ नीचे आपको एक ध्यान रखना है सेलेक्ट ऑडियंस को, ठीक है। सेलेक्ट ऑडियंस को यहाँ से आपको ध्यान से इसको It not made for kids, ठीक है, इसको आपको नो कर देना है। तो मैंने यहाँ से नो किया हुआ है, नॉट फॉर किड्स है ये। उसके बाद यहाँ से आपको एज रेस्ट्रिक्टेड का ऑप्शन मिलेगा नीचे से, तो मैं इसको भी नो किया हुआ है एज रेस्ट्रिक्टेड को, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से नो कर दिया। उसके बाद आपको बैक चले जाना है बैक बटन से, और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से जो है इस video का टाइटल दे सकते हैं, जो भी आपको टाइटल पसंद हो वो आप दे सकते हैं। तो जैसे मैं टाइटल दूंगा माई शॉर्ट Video, मैंने ये अपना Video का जो है टाइटल रख दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको जो है देख लेना है कि आपको इसको पब्लिक करना है, अनलिस्टेड रखना है या प्राइवेट रखना है, सभी ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाएंगे। और फाइनली दोस्तों आपको इसको ऊपर से ब्लू बटन को क्लिक करके Upload कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी Video जो है वो Youtube पर Upload होना स्टार्ट हो चुकी है। तो कुछ ही सेकंड में video upload हो जाएगी, क्योंकि Video बहुत छोटी है, तेरह चौदह सेकंड की Video है, तो बहुत जल्दी Upload हो जाएगी। दोस्तों आप YouTube short पर अभी सिर्फ पंद्रह सेकंड तक की ही Video रिकॉर्ड कर सकते हैं, इससे ज़्यादा Video आप रिकॉर्ड नहीं कर सकते पंद्रह सेकंड से ज़्यादा। तो आप देख सकते हैं मेरी Video जो है वो बस Upload होने ही वाली है, तो दो चार सेकंड इसका वेट कर लेते हैं। दोस्तों मेरी Video Upload हो चुकी है और यहाँ पर दिखा रहा है कि आपकी Video Upload हो चुकी है और आपके व्यूअर जो है इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरी Video Upload होने के जस्ट एकदम बाद अगर आप पब्लिश मोड पे इसको Upload करते हैं तो सब्सक्राइबर के पास इसका नोटिफिकेशन भी जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप Video Upload कर सकते हैं YouTube shorts पर।